हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत welcome. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं EVS class one की EVS बुक। तो उसका सेकंड Chapter हम स्टार्ट करेंगे जिसका नेम है keeping clean, कि हम अपने आप को साफ कैसे रख सकते हैं। We must take care of our body. पिछले Chapter में हमने किया था बॉडी पार्ट्स, हमने डिस्कस किए थे बॉडी पार्ट्स। तो इस Chapter में करेंगे कि हम अपनी बॉडी की सफाई कैसे रख सकते हैं। We must take care of our body, हमें अपनी बॉडी क्या केयर करनी चाहिए। To keep our body clean we should do the following things. अपनी बॉडी को साफ़ सुथरा रखने के लिए हमें ये नीचे दी गई चीज़ें करनी चाहिए। अब क्या क्या करना चाहिए हमें बॉडी को clean करने के लिए? पहले है कि हमें ब्रश करना चाहिए। कि अगर सुबह उठते ही हमें अपना सबसे पहला काम क्या करना चाहिए, ब्रश, ब्रश योर टीथ, अपने दांतों को साफ़ करना चाहिए। अगर हम अपने दांतों को साफ़ नहीं करेंगे तो हमारे मुंह से बैड स्मेल आएगी और हमारे टीथ भी ख़राब होने शुरू हो जाएंगे। Second is comb your hair, कि अब सारा दिन बाल बिखरे रहें वो भी तो अच्छा नहीं लगता। तो कहीं जाना है या घर पे भी हो तो नहा धो के हमें अपने हेयर को कॉम करके अच्छी तरह रखने चाहिए। बाथिंग, बात करना चाहिए। जब हम नहाना चाहिए, नहाना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हमें अपनी बॉडी की सफाई बच्चों रखनी चाहिए कि सुबह उठ के अपना ब्रश करो, नहाओ, तो उससे क्या होता है, अपनी बॉडी आपकी रोज़ साफ़ की साफ़ रहती है। तो अपना ये बाथिंग हो गया, पहले brushing, then bathing, then comb your hair, then है कटिंग योर नेल्स। ये बॉय क्या कर रहा है, नेल कट कर रहा है। तो देखो अगर आप अपने नेल्स नहीं काटोगे कितने लंबे हो जाएंगे और उसमें जर्म्स आने शुरू हो जाएंगे। वही जर्म्स हमारे जब आप हाथों से खाना खाओगे तो आपके माउथ में जाएंगे और फिर पेट में, फिर स्टमक एक होगी। तो इससे क्या है कि आपको अपने हैंड्स के नेल्स काटने चाहिए, हैंड्स और फुट दोनों के नेल्स काटने चाहिए ताकि आपकी बॉडी के अंदर कोई भी जर्म्स ना जाए। उसके आगे है नेक्स्ट दिया गया है वॉशिंग योर हैंड्स। कोई भी काम करो, अपना खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद आपको अपने हैंड वॉश रखने हैं। अगर कोई काम कर रहे हो, कोई खेल रहे हो, तो उसके बाद आपको वॉश करके हैंड फिर बैठना है, फिर कोई दूसरा काम करना है। क्योंकि अगर हैंड्स गंदे होंगे तो वही फिर वही बात कि आपकी जो जर्म्स हैं वो हैंड्स के रास्ते माउथ में जाएंगे, माउथ के रास्ते स्टमक में, फिर स्टमक ख़राब हो जाएगा, तो आपकी बॉडी फिट नहीं रहेगी। तो इससे ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं क्लीनिनेस के लिए, सफाई के लिए, आपकी बॉडी के लिए। यहाँ पे ये बच्चा स्नीजिंग कर रहा है, छींके मार रहा है। और जब भी बच्चे छींके मारने का आपका हैंकी आपके पास होना चाहिए, नहीं तो छींके मारोगे तो क्या होगा, जर्म्स फैलेंगे और भी किसी को ये छींके लग सकती हैं।
और भी किसी को जर्म और भी किसी तक ये जर्म्स पहुंच सकते हैं। तो हमने क्या आज इस पेज में पढ़ा, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है आपकी बॉडी को साफ़ रखने के लिए। First is brushing, then bathing, then combing your hair, cutting your nails, washing, then using your handkerchief, कि अपनी हैंड कर्चीफ हैंकी का यूज़ करना। नेक्स्ट हम इसमें आज पढ़ेंगे we need different things to keep our self clean. हम अब किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है हमें कि जो हमें अपनी बॉडी को clean रखने में हेल्प करती है, कौन कौन सी चीज़ों की। Bathing is the best way to keep our self clean. कौन कौन सी चीज़ें हैं? नहाना। नहाने से क्या होता है, हम हमारी बॉडी clean हो जाती है, पर नहाने में कौन सी चीज़ें यूज़ होती हैं? We use soap and water to wash away the dirt on our body. हमारे बॉडी पर जो भी गंदगी लगी है उसको हम कैसे साफ़ करेंगे? सोप, साबुन के साथ और वाटर के पानी के साथ। Then we use clean towel to wipe our body. पहले हमारे पास क्या यूज़ हुआ? सोप और वाटर नहाने के लिए। बाद में हम किससे clean करते हैं बॉडी? टॉवल। तो यहाँ पे कौन सी चीज़ें यूज़ हुई? Soap, water, then towel. We use toothbrush, toothpaste to clean our teeth. अब हम बोलते हैं कि दांत साफ करने चाहिए, पर दांत साफ किससे करें? क्या क्या चीज़ें यूज़ होती हैं? टूथब्रश, टूथब्रश बच्चों साथ साथ में ना ये अंडरलाइन करते जाओ, आपको हेल्पफुल होगा। और टूथपेस्ट, ये दो चीज़ें ये यूज़ होती हैं आपको टीथ को clean रखने के लिए। We use hanky to blow our nose and clean it. अब जब भी आपको कोल्ड होता है तो आप क्या करते हो, हैंकी से clean करते हो नोज़। तो उसके कोल्ड में जब ऐसे छींके आ रहे हैं तो आपका हैंकी आपके पास होना चाहिए। हम हैंकी यूज़ करते हैं ना, यहाँ पे आ गया soap, water, towel, then is toothbrush and toothpaste. और कौन सी यहाँ पे चीज़ यूज़ हुई? Hanky. We use comb and brush to keep our hair tidy. अपने हम बाल, बिखरे हुए बाल तो किसी को अच्छे नहीं लगते। अपने बाल सीधे रखने के लिए, ठीक रखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है? हमें कॉम्ब की ज़रूरत पड़ती है, ब्रश की ज़रूरत पड़ती है अड़के निकालने के लिए, ठीक है।
We cut our nails short with a nail cutter. और नेल्स काटने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है? नेल कटर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये चीज़ें थी ये जो हमारी हेल्प करती हैं हमें अपनी बॉडी को clean रखने में। तो आज हमने ये Chapter इसकी यहाँ तक इसका कंप्लीट किया है, page number 11 and page number 12। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. Next video में आपके साथ मैं वर्कशीट शेयर करूँगी जिससे आपको हेल्प मिलेगी Chapter को अच्छी तरह समझने में। Till then bye bye.